YouTube se paise kaise kama सकते हैं? दोस्तों ये एक ऐसा सवाल है कि बहुत से लोगों के दिमाग में आता होगा कि भाई YouTube से आखिर हम पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा चैनल बनाने से लेके पैसे अकाउंट में आने तक का पूरा प्रोसेस क्या है और आप इजीली जो है YouTube से किस तरह पैसे कमा सकते हो। अगर कोई आप जॉब कर रहे हो या फिर कॉलेज स्टूडेंट हो, स्कूल स्टूडेंट हो, अगर आप कोई भी काम कर रहे हो तो साथ ही साथ आप YouTube से जो है अर्निंग कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए चलो चलते सीधा वीडियो की तरफ। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, फटाफट आपको प्रोसेस बता देता हूं कि आपको क्या करना है। एक कामयाब और एक अच्छा चैनल बनाने के लिए आपको YouTube पे क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको एक चैनल क्रिएट कर लेना है दोस्तों। YouTube पे आपको खुद का एक चैनल बना लेना है। चैनल कैसे बना सकते हैं, आप YouTube पे जाओगे तो काफी सारे वीडियोस आपको देखने को मिल जाएगी दोस्तों। चैनल बनाने के साथ साथ सब में इंपॉर्टेंट चीज है कि आपका जो चैनल का नाम है यानी ब्रांडिंग है वो कुछ यूनिक होना चाहिए, यानी आपके चैनल का नाम कुछ अच्छा होना चाहिए दोस्तों। अगर आपका चैनल का नाम अच्छा है तो ऑब्वियसली यूनिक है थोड़ा सा, तो वो सर्च में भी आएगा और लोग देखेंगे। अगर आपका चैनल का नाम एकदम कॉमन है या फिर पहले से YouTube पे उसी नाम का कोई और चैनल है तो आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, आपका चैनल जो है सर्च में नहीं आएगा। तो आपको जो है आपके चैनल का नाम एकदम यूनिक रखना, अच्छा सा कुछ सोच के रख देना है। फिर आपका आता है सेकंड चीज, आप चैनल तो बना लिए, अभी आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी कि आपके चैनल की कैटेगरी होगी क्या। यानी अगर आपको गेमिंग की कैटेगरी का चैनल बनाना है तो आपको सिर्फ गेमिंग ही के वीडियो अपलोड करने होंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने गेमिंग का चैनल बनाया, उसका नाम भी गेम से रिलेटेड रखा है, बट उसके ऊपर जो है आप उठ के वीडियो डाल रहे हो, म्यूजिक के वीडियो डाल रहे हो या फिर व्लॉगिंग वगैरह कर रहे हो, तो आपको सिर्फ और सिर्फ गेम की वीडियो डालने हैं। तो सब में इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी जो नीच है यानी आपकी जो ऑडियंस है आपके पास आपकी कैटेगरी की होनी चाहिए। तो आपको अपने चैनल की कैटेगरी को फिक्स कर लेना है, उसे चेंज नहीं करना है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा चैनल मैंने बनाया हुआ है, तो यहाँ पे आपको अपने चैनल की ब्रांडिंग अच्छे से कर लेनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो है अपने चैनल का होम स्क्रीन वगैरह यहाँ पे लगाया हुआ है। यहाँ पे चैनल का लोगो भी आपको कुछ अट्रैक्टिव बनाना है। आपका चैनल का जो भी लोगो होगा वो कुछ अट्रैक्टिव होना चाहिए, लोगों के समझ में आना चाहिए, कुछ अच्छा होना चाहिए दिखने के लिए। साथ ही साथ में आपको जो है आपके चैनल का डिस्क्रिप्शन भी अच्छे से डाल देना है। आपके चैनल का जो भी डिस्क्रिप्शन आप डालोगे उसके अंदर पूरी डिटेल में आपको अपने चैनल के बारे में लिखना है और कैटेगरी भी आपको वही सेलेक्ट करनी है जिसके अंदर आपको अच्छा नॉलेज हो। अगर आपका गेमिंग में अच्छा हाथ है, आप गेमिंग अच्छे से कर लेते हो, आप कमेंट्री अच्छे से कर लेते हो, तो आप गेमिंग का चैनल डाल सकते हो। अगर आप खाना अच्छा बना लेते हो, आप फूड का चैनल डाल सकते हो, या फिर अगर आपकी आवाज़ अच्छी है तो आप म्यूजिक का भी चैनल डाल सकते हो दोस्तों। तो आपको जो है अपने चैनल की कैटेगरी उसी हिसाब से सेलेक्ट करनी है जिसके अंदर आपका हाथ अच्छा बैठा हुआ हो या फिर आपकी स्किल जिसके अंदर अच्छी हो, जिसके अंदर आप प्रोफेशनल हो, सिंपल सी बात है। तो ये चीज़ आपको कर लेनी है। अब इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको कंटिन्यूसली वीडियो अपलोड करने हैं दोस्तों। कंटिन्यूटी एक ऐसी चीज़ है जो अक्सर यूट्यूबर नए यूट्यूबर नहीं करते। आज एक वीडियो डालते फिर दो दिन गायब, चार दिन गायब, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको कम से कम दिन में एक वीडियो डालना है, हो सके तो दो वीडियो डाले। स्टार्टिंग में आपको इतना तो करना ही होगा। उससे क्या होगा, आपके वीडियो का इंप्रेशन अच्छा बनेगा, यानी आप जितने वीडियो डालेंगे ना वो उतनी ज़्यादा ऑडियंस तक पहुंचेंगे और आपके वीडियो के चांसेस होते हैं कि वायरल में निकलने के। तो वीडियो वायरल में निकलता कैसे है, आपको जो है आपके थंबनेल पे जो है एकदम अट्रैक्टिव थंबनेल बनाना पड़ेगा जिससे लोग अट्रैक्ट हो। फॉर एग्जांपल अगर आपका फूड का चैनल है तो आप अगर कोई पनीर की डिश बता रहे हो तो यहाँ पे आपको थंबनेल पे कुछ ऐसा लिख देना है जिससे लोग अट्रैक्ट हो। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो पनीर की डिश है वो रिसेंटली आपकी के घर में बनती है, बट आपने थंबनेल पे लिख दिया कि नानी माँ की 80 साल पुरानी रेसिपी पनीर कैसे बनाए, शाही पनीर कैसे बनाए, तो इससे लोग अट्रैक्ट होते हैं। तो ये आपको क्लिक बेट करना है अपने थंबनेल पे, लेकिन वो चीज़ क्लिक बेट में जो आप लिख रहे हो वो आपके वीडियो में भी होनी चाहिए। तो ये चीज़ आपको कर लेनी है। इतना करने के बाद जो है आपके वीडियो पे व्यूज़ अच्छे आने चालू हो गए। अब व्यूज़ अच्छे आने के बाद इतना तो आपने कर लिया, चैनल बना लिया, वीडियो डाल रहे हो, तो आपको वाई टी स्टूडियो एक ऐप होता है जो कि वेरीफाइड ऐप है youtube का, आपको ये इजीली प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आपकी टोटल डिटेल दिखाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा चैनल है, उसके सब्सक्राइबर भी यहाँ पे काउंटिंग दिखा रहा है। तो youtube की कंडीशन है पैसे आने के लिए आपके वन थाउजेंड सब्सक्राइबर कंप्लीट होने चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पंद्रह सौ के ऊपर सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। उसके बाद साथ साथ आप नीचे देख सकते हो आपको डैशबोर्ड दिखाई दे रहा होगा, टोटल डैशबोर्ड आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो एनालिटिक्स में जाते हैं हम जैसे ही, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पिछले अट्ठाईस दिनों में मेरे चैनल पे कितने व्यूज आए, टोटल वीडियोस पे मेरे इतने व्यूज आए। मेरा वॉच टाइम जो है पिछले अट्ठाईस दिनों में सात सौ छप्पन हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट ट्वेंटी एट डेज का आपको ये जो है थ्री सिक्सटी फाइव डेज यानी लास्ट थ्री सिक्सटी फाइव डेज में आपको ये फोर थाउजेंड कंप्लीट करना पड़ता है, यानी एक साल के अंदर आपको ये फोर थाउजेंड वॉच आवर्स आपका होना चाहिए और वन थाउजेंड सब्सक्राइबर होने चाहिए। अगर आपका फोर थाउजेंड वॉच आवर्स कंप्लीट नहीं होता तो टेंशन लेने की बात नहीं है दोस्तों। जैसे जैसे आपका टाइम बढ़ते जाता है, एक साल के ऊपर अगर आपको एक महीना जाता है तो youtube क्या करता है, पिछले एक महीने का यानी स्टार्टिंग का एक महीने का वॉच टाइम कम कर देता है। तो ऑब्वियसली पहले स्टार्टिंग के महीने में हमें थोड़ा ही वॉच टाइम आता है तो वो ऑटोमेटिकली उसमें से रिड्यूस हो जाता है, सिर्फ कुछ घंटे ही रिड्यूस होते हैं और आपका जो है कंप्लीट हो जाता है। आपको कोई इतना टेंशन लेने की बात नहीं है, ये ईजिली हो जाता है अगर आप अपने चैनल पे कंटिन्यूसली वीडियो डाल रहे हो तो इतना कोई इसके अंदर टेंशन लेने की बात नहीं है। इतना आप कंप्लीट कर ले तो ना आपके वन थाउजेंड सब्सक्राइबर आपके कंप्लीट हो जाते हैं, आपका वॉच आवर्स भी कंप्लीट हो जाता है। तो उसके बाद में आपको जो है youtube पे मोनेटाइज करना पड़ता है खुद के चैनल को। आपको क्या करना होता है सिंपली यहाँ पे मैं आपको क्रोम में जाके बता दूंगा, आपको अपने मोबाइल में क्रोम ओपन कर लेना है। यहाँ पे डेस्कटॉप साइट सेलेक्ट कर लूंगा, यहाँ पे youtube में चला जाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा चैनल ओपन हो रहा है। यहाँ पे थोड़ी सी लोडिंग लेगा दोस्तों। यहाँ पे आपको जो है मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना है। तो कैसे करना है, यहाँ पे आपको चले जाना है, अपने चैनल पे लोगो पे क्लिक करना है, अपने youtube चैनल में चले जाना है। जैसे आप यहाँ पे चले जाओगे ना तो यहाँ पे आपको वेट कर लेना है, यहाँ पे कस्टमाइज चैनल में चले जाना है दोस्तों। कस्टमाइज चैनल में जाने के बाद यहाँ पे एक लोगो आता है दोस्तों डॉलर का, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं थोड़ा जूम करके बता देता हूँ, यहाँ पे एक डॉलर का लोगो आपको दिखाई देगा, सिंपल इसमें चले जाना है। जैसे आप इसमें चले जाओगे ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो चैनल मोनेटाइजेशन, ऑलरेडी मेरा चैनल मोनेटाइज है इसलिए इस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। बट अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है, आपके वॉच आवर्स कंप्लीट नहीं हुए, तो आप इजीली इसे वाई टी स्टूडियो से भी चेक कर सकते हो कि आपके वॉच आवर्स कैसे कंप्लीट हुए या नहीं हुए, कितने हुए। यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट थ्री सिक्सटी फाइव डेज में अट्ठाईस दिन में, या फिर आपको जो है आप जैसी क्रोम में जाते हो ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्रोम में जाने के बाद आपको ना कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक स्क्रीनशॉट ले रखा है, यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको दिखाई देगा कि टिक आ जाएगा कि आपके वन थाउजेंड सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो चुके हैं, आपका वॉच आवर्स कुछ बचा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा 3798 का वॉचर्स हुआ था, 4000 कंप्लीट नहीं हुए थे। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। जब आपका ये कंप्लीट हो जाएगा ना तो आप इजीली अपना मोनेटाइजेशन अप्लाई कर सकते हो। मोनेटाइजेशन अप्लाई करने के बाद youtube से आपको कुछ एक मेल आ जाएगा। मैं यहाँ पे आपको जीमेल में जाके बता देता हूँ। youtube से आपको कुछ इस तरह से कांग्रेस का मेल आ जाएगा। यहाँ पे मेरे पास एक मेल आया हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे एक मेल आ चुका है youtube से, congratulation you have been approved to join the YouTube program. यानी आप youtube प्रोग्राम को आप ज्वाइन कर सकते हो, आप एनेबल हो चुके हो कि एलिजिबल हो कि आप youtube प्रोग्राम को आप ज्वाइन कर सकते हो, यानी youtube मोनेटाइज आप अभी कर सकते हो और youtube से अर्निंग करना, पैसे कमाना चालू कर सकते हो। इतना करने के बाद आपको जो है यहाँ पे वाई टी स्टूडियो में एक नया ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपने देखा होगा एस्टिमेटेड रेवेन्यू। पहले अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है ना तो यहाँ पे आपको ये नहीं दिखाई देगा। साथ में साथ में youtube का एक नया फीचर आया है, यहाँ पे आप देख सकते हो वाई टी में मोनेटाइजेशन। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हो ना तो यहाँ पे अभी लिख के आ रहा है you are a YouTube partner. पहले अगर आपका youtube चैनल मोनेटाइज नहीं है ना तो ये चीज़ आपको यहाँ पे नहीं दिखाई देगी। यहाँ पे आपको कंडीशन दिखाई देगी कि आपका वॉचर्स कितना पेंडिंग है, सब्सक्राइबर कितने पेंडिंग है। अगर आप मोनेटाइज कर लेते हो, अपने आपको मोनेटाइज के लिए एलिजिबल कर लेते हो और आप मोनेटाइजेशन आपका कंप्लीट हो जाता है, youtube से आपको कॉन्ग्रेचुलेशन का मेल आ जाता है, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ दिखाई देगी you are a YouTube partner. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो डैशबोर्ड पे मेरा एस्टिमेटेड रेवेन्यू भी दिखा रहा है कि लास्ट अट्ठाईस दिनों में मेरे इस पे जो है पंद्रह डॉलर आ चुके हैं। तो इसी तरह से आप यहाँ पे पूरा देख सकते हो कि लास्ट थ्री सिक्सटी फाइव डेज में आपको कितने डॉलर आ चुके हैं और अभी रिसेंटली अट्ठाईस दिनों में आपको कितने डॉलर आ चुके हैं। तो इतना करने के बाद जो है अभी आपको क्या करना है, एडिसन के लिए अप्लाई करना है, यानी आपको अपना एडिसन अकाउंट बना लेना है। एडिसन अकाउंट कैसे बनाते हैं ये youtube पे काफी सारे वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगे, आप इजीली जाकर एडिसन अकाउंट बना सकते हो। वहां पे आपको क्या करना पड़ता है, आपका जो रेसिडेंशियल एड्रेस है आपको उसकी डिटेल्स पूरी देनी पड़ती है। वो देने के बाद आपको क्या करना पड़ता है, वहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या फिर इलेक्शन आईडी वगैरह देना पड़ता है। आप जो है आधार कार्ड अप्लाई नहीं कर सकते, youtube जो है आधार कार्ड को एक्सेप्ट नहीं करता, तो आपको अपना पैन कार्ड वगैरह डाल देना होता है। इतना करने के बाद youtube आपके जो है चैनल को वेरीफाई करेगा, आपके जो है एड्रेस को वेरीफाई करेगा, आपके जो है डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा जो आपने दिया है। अगर वो सही है तो आपको एक और मेल आ जाएगा youtube की तरफ से कि भाई आपका जो है एडिशन भी कंप्लीट हो चुका है, अभी आप अपना अकाउंट डिटेल डाल सकते हैं। और youtube जो है अपने ऑफिस से जो है आपको एक एडिशन पिन भेजेगा। एडिशन पिन यानी एटीएम का जो पिन होता था ना पहले जैसे आता था कि चार डिजिट का, वैसा आपको कुरियर से एक पिन आएगा, वो पिन आपको वहां पे डाल देना, अपनी बैंक डिटेल डाल देना और आप जो है एलिजिबल हो जाओगे, आपकी पेमेंट जो है चालू हो जाएगी। जैसे ही आप जो है अपने वाईटी स्टूडियो में वन हंड्रेड डॉलर कंप्लीट कर देते हो ना तो आपके अकाउंट में जो है पैसे आ जाएंगे। youtube की हर ट्वेंटी टू यानी बाईस तारीख को जो है पेमेंट आ जाती है। youtube की पेमेंट निकल जाती है पंद्रह तारीख को ही, लेकिन एक हफ्ते के अंदर यानी एक हफ्ते के अंदर ही आपके अकाउंट में बाईस तारीख तक आपके अकाउंट में सैलरी आपकी आ जाती है youtube की तरफ से। सौ डॉलर यानी दोस्तों अस्सी रुपया होता है इंडियन करेंसी में, आज का रेट है अस्सी से बयासी रुपया। अगर आप पकड़ लो तो सीधे सीधी बात है आपको आठ साढ़े आठ हज़ार रुपये ईजिली मिल जाते हैं।
अगर आप कम से कम भी वीडियो डालते हो, अगर आपका चैनल जो है ज़्यादा नहीं चल रहा है, फिर भी आपको हर महीने कम से कम घर बैठे बैठे आठ हज़ार रुपये मिल सकते हैं। अगर आप एक जॉब करते हो, एक स्टूडेंट हो या फिर हाउस वाइफ हो, अगर आप कुछ भी करते हो तो साथ ही साथ अगर आप youtube चैनल भी अपना चलाते हो तो आप बैठे बैठे ईजिली हर महीने आठ से दस हज़ार रुपये कमा सकते हो कम से कम दोस्तों। तो दोस्तों ये पूरा प्रोसेस होता है। आपको जो है वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने पड़ते हैं, फोर थाउजेंड का वॉच आवर्स कंप्लीट करना पड़ता है। ये करने के बाद आपको मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना पड़ता है। फिर youtube आपको मेल करता है कॉन्ग्रेचुलेशन का कि you are eligible for a monetization. इतना करने के बाद आप जब मोनेटाइजेशन कंप्लीट कर लेते हो ना आपका, इतना करने के बाद एडिशन में आपको जो है अपनी पूरी रेसिडेंशियल एड्रेस डाल देना होता है, आपकी पूरी डिटेल्स डॉक्यूमेंट वगैरह देने होते हैं, youtube उसे भी वेरीफाइड करता है। उसके बाद में आपको एक एडिशन कोड भेजा जाता है। एडिशन कोड आप जैसे ही डालते हो अपनी अकाउंट डिटेल के साथ तो आपका जो है पेमेंट चालू हो जाता है दोस्तों। तो होप दोस्तों आज की वीडियो आपको समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करना।